मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आइए प्यारे बच्चों, आज हम छायावाद के चार प्रमुख कवियों में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखने वाले जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित कामायनी का अध्ययन करते हैं। हमारे पाठ्यक्रम में आनंद सर्ग शामिल है। कामायनी जयशंकर प्रसाद की एक सर्वश्रेष्ठ कृति होने के साथ साथ यह आधुनिक हिंदी साहित्य का भी सर्वश्रेष्ठ काव्य ग्रंथ माना जाता है। कामायनी में पंद्रह सर्ग हैं और आनंद उसका अंतिम सर्ग है। यहाँ कवि ने मानव के जीवन में अनेक प्रकार के पड़ाव आते हैं, अनेक प्रकार के कर्म होते हैं, अनेक प्रकार का जीवन के प्रति दृष्टिकोण होता है, लेकिन अंत में प्रत्येक व्यक्ति प्रभु की शरण में जाकर आनंद की तलाश करता है। यहाँ कवि ने उसी आनंद का जिक्र किया है। उपनिषदों में भी आनंद से ही सृष्टि का निर्माण माना जाता है, आनंद में ही सृष्टि चलती है और अंत में आनंद में ही विलीन हो जाती है। कवि ने यहाँ उसी आनंद का जिक्र या वर्णन इस आनंद सर्ग में किया है। कामायनी के रचयिता और कामायनी में शैव दर्शन का विशेष स्थान है। शैव दर्शन भगवान शंकर से जुड़ा हुआ जो दर्शन, दर्शन अर्थात जीवन के तत्वों को देखने का एक विशेष नजरिया दर्शन कहलाता है। हम आनंद सर्ग में जिस कथा का अध्ययन करेंगे वो इस प्रकार है। कामायनी के तीन प्रमुख पात्र हैं, मनु, श्रद्धा और ईड़ा। ईड़ा जो कि इस सर्ग में आरंभ से अंत तक चलती हुई दिखाई देती है। ईड़ा ने श्रद्धा और मनु के पुत्र मानव को साथ लेकर सारस्वत प्रदेश को पुनः बसाया है, व्यवस्थित किया है और उस व्यवस्था के बाद उस प्रदेश के निवासी वैभव, धन धान्य आदि से परिपूर्ण होकर सुखमय जीवन व्यतीत करते हैं और इस प्रदेश में मानवीय विकारों का प्रभाव नहीं है। सभी लोग एक परिवार के सदस्यों की भांति मिलजुल कर प्रेम से रहते हैं। एक दिन ईड़ा उनके पुत्र मानव को लेकर और सारस्वत नगर के निवासियों का एक दल बनाकर श्रद्धा और मनु के दर्शन के लिए कैलाश पर्वत की ओर जाती हैं। तो जाते हुए उनके साथ जो सामान है, जो लोग हैं, जो जीव हैं, उनकी किस प्रकार की क्रिया प्रतिक्रिया है, उसका वर्णन उन्होंने बताया है, किया है। वो जब कैलाश पर्वत की ओर जाते हैं तो उनके साथ नंदी बैल है, जो शैव दर्शन के अनुसार मोक्ष को देने वाला है और भगवान शंकर का वाहन है। इसलिए इस दल का जो नेतृत्व कर रहा है, धर्म के प्रतिनिधि के रूप में वह बैल है और उस पर सोमलता की बेल लदी हुई है। उसके एक घंटा लटका हुआ है जो निरंतर मधुर ध्वनि उत्पन्न करता है। यहाँ इस समूह का जो नेतृत्व कर रहा है वो मनु, यानी मनु और श्रद्धा का पुत्र मानव है। उसके एक हाथ में बैल की रस्सी है और दूसरे हाथ में उसने त्रिशूल ले रखा है और पर्वतों की चढ़ाई कर रहा है। ईडा ने गैरवे रंग के साध्वी वस्त्र पहने हुए हैं और वह भी मानव के साथ साथ चल रही है और उनके पीछे पीछे मधुर ध्वनि में मंगल गान करती हुई महिलाएँ चल रही हैं। उनके दल में अनेक बच्चे, असंख्य युवक, महिलाएँ हैं जो बड़ी प्रसन्नतापूर्वक हँसी खुशी के साथ इस यात्रा को कर रहे हैं। उनके साथ चंवर हैं, यानी जिसे हम याक कहते हैं या चावरी गाय कहते हैं, वो है। और उन पर इस दुरूह मार्ग में, इस पर्वता आरोहण के दौरान जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता पड़ सकती थी वो उस पर लादी गई हैं और बहुत से छोटे बालकों को भी इन पर बैठाया गया है। महिलाएँ बच्चों से बातचीत करती हुई चल रही हैं। बच्चे जिज्ञासु होकर बार बार पूछते हैं कि अब हम कितना और चलेंगे, और इस प्रकार हँसी खुशी के साथ ये सारा रास्ता तय होता है। ईड़ा शांत तपोवन की बात, यानी श्रद्धा और मनु जहाँ निवास करते हैं, उसकी बात बता रही है और बच्चे जिज्ञासा पूर्वक एक के बाद एक नए नए प्रश्न करते जा रहे हैं। यात्रियों का दल चलते चलते उस स्थान पर पहुँच चुका है जहाँ मनु समाधि में बैठे हैं और श्रद्धा अपने फूलों को अंजुली में भरकर उनके निकट खड़ी हुई है। जाकर ईड़ा और मानव उन्हें प्रणाम करते हैं। तब मनु अपनी समाधि से हटकर उन्हें अद्वैतवाद, अभेदता का भाव या अभेदता के बारे में बताते हुए कहते हैं कि हम जिस स्थान पर हैं, यहाँ सामने कैलाश पर्वत है और कोई भी किसी भी प्रकार से यहाँ अपना पराये के भेद में नहीं आ सकता। जो भी इससे जुड़े हुए हैं, उनमें से कोई दुखी नहीं है, शापित नहीं है, तापित नहीं है, किसी में किसी प्रकार का कोई विकार नहीं है, कोई पापी नहीं है, सब एक दूसरे के साथ मिलजुल कर प्रेम से एक परिवार की भांति रहते हैं। श्रद्धा मनु के द्वारा दिए इस उपदेश को सुनकर मंद मंद मुस्काने लगती है और सारा का सारा पर्वतीय क्षेत्र अलौकिक प्रकाश से जगमगाने लगता है और पूरा वातावरण उस आनंद से भर जाता है। सभी यात्री एक दूसरे को अभिन्न समझते हुए एक दूसरे में पूर्ण तादात्म्य के साथ, मेल के साथ मिल जाते हैं और वहाँ जाने के बाद मनुष्यों की दृष्टि में जड़ चेतन आदि का सब भेदभाव समाप्त हो जाता है और सब अपने आप को एक अखंड अद्वितीय आनंद में महसूस करते हैं। आइए बच्चों, इसी प्रकार के भावों को समेटे हुए कामायनी के पंद्रहवें सर्ग, आनंद सर्ग का अब हम अध्ययन आरंभ करते हैं। संख्या 21। चीर मिलित प्रकृति से पुलकित, वह चेतन पुरुष पुरातन, निज शक्ति तरंगायित था, आनंद अंबु निधि शोभन, भर रहा अंक श्रद्धा का, मानव उसको अपना कर था ईड़ा शीश चरणों पर, वह पुलक भरी गदगद स्वर। प्रसंग प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक आधुनिक हिंदी कविता में संकलित छायावाद के आधार स्तंभ कवि श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित कामायनी के अंतिम सर्ग आनंद सर्ग से लिया गया है। संदर्भ, यहाँ जब सारस्वत प्रदेश के निवासियों का नेतृत्व करते हुए ईड़ा और मानव श्रद्धा मनु के निकट पहुँचते हैं तो मानव व ईड़ा ने श्रद्धा मनु के साथ किस प्रकार का व्यवहार किया, कैसा उनका आचरण था और कैसी भावनाएँ थी, उनका वर्णन करते हुए कविवर लिखते हैं कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ साथ साथ चीर, अनादिकाल से, अनंत काल से, यानी हमेशा से, मिलित मिलकर रहते हुए, प्रकृति ईश्वर का रचा हुआ वह संसार जो हमारे चारों ओर है, से से पुलकित अत्यधिक प्रसन्न, वह हमेशा से चेतन सजीव पुरुष नर पुरातन सबसे पुराना कि कवि कहते हैं कि वह सबसे पुरातन पुरुष अर्थात भगवान शंकर अनादि काल से इस प्रकृति अर्थात आदि शक्ति से मिलकर इस प्रकार प्रसन्न है, इस प्रकार आनंद मग्न है। आगे कवि बता रहे हैं कि किस प्रकार आनंद मग्न है। निज अपनी शक्ति, ताकत, गरिमा, महिमा, तरंगायित, तरंगों से भरा हुआ, लहरों से भरा हुआ था था आनंद प्रसन्नता, अंबु सागर, निधि खजाना, शोभन शोभायमान, कि जिस प्रकार लहराता हुआ सागर अपने ही लहरों से, अपने ही जल प्रवाह से शोभायमान होकर पुलकित हो रहा हो, अर्थात कवि कहना चाहते हैं कि श्रद्धा और मनु का मिलन, आदि शक्ति माँ पार्वती और पुरातन पुरुष भगवान शंकर के मिलन की भांति पूर्ण था और उनके हृदय में प्रसन्नता लहराते हुए सागर की तरह शोभायमान थी। भर रहा अंक श्रद्धा का मानव उसको अपनाकर, कि श्रद्धा का पुत्र मानव अपनी माता को अपनाकर उनकी गोद में जा बैठा था। था ईड़ा शीश चरणों पर और ईड़ा का सिर भी श्रद्धा के चरणों में था। वह पुलक भरी गदगद स्वर कि श्रद्धा से मिलने के बाद ईड़ा ने अत्यधिक प्रसन्नता भार से बोलते हुए कहा या कहने लगी। आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं।
यहाँ कवि जयशंकर प्रसाद श्रद्धा और मनु के मिलन की तुलना भगवान शंकर और पार्वती से करते हुए बताते हैं कि चीर मिलत प्रकृति से पुलकित वह चेतन पुरुष पुरातन कि जिस प्रकार अनादिकाल से प्रकृति रूपी आदि शक्ति अत्यंत पुरातन पुरुष भगवान शंकर से मिलकर इस प्रकार प्रसन्न थी जैसे अपनी ही शक्ति से लहराता हुआ सागर आनंद से शोभायमान हो रहा हो। ठीक उसी प्रकार श्रद्धा और मनु का मिलन भी अपने आप में पूर्ण और प्रसन्नता का परिचायक था, आनंद का द्योतक था, आनंद से भरा हुआ था। भर रहा अंक श्रद्धा का मानव उसको अपनाकर कि श्रद्धा का पुत्र मानव अपनी माता श्रद्धा को अपनाकर उनके प्रेम से भरकर उनकी गोद में जा बैठा था। अर्थात श्रद्धा अपने पुत्र से अत्यंत प्रेम भाव से उसे अपनी गोद में बैठाए हुए थी। था ईड़ा शीश चरणों पर और श्रद्धा के चरणों में ईड़ा का सिर था, अर्थात वह श्रद्धा से श्रद्धा के चरणों में झुकी हुई थी। वह पुलक भरी गदगद स्वर और ईड़ा अत्यंत प्रसन्न भाव से श्रद्धा से कहने लगी, भावार्थ। कवि के कहने का भाव यह है कि श्रद्धा के मिलने से ईड़ा का अभिमान नष्ट हो गया। मानव के हृदय में प्रेम का भाव जगा और मनु और श्रद्धा का जो मिलन है, वह उनकी दृष्टि में पूर्ण सार्थक और सही था। विशेष, यहाँ कवि ने मनु व श्रद्धा की तुलना आदि शक्ति पार्वती और भगवान शंकर से की है। विशेष, यहाँ कवि भगवान शंकर और आदि माँ पार्वती का मिलन जिस प्रकार पूर्ण है, उसी प्रकार मनु व श्रद्धा का मिलन भी पूर्ण व आनंद का परिचायक बताया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है। शांत रस प्रसाद गुण है। अभिधा शब्द शक्ति है। कवि ने स्वनिर्मित छंद का प्रयोग किया है, गेय शैली और संगीतात्मकता है। इस पद में अनुप्रास, पदमैत्री, रूपक आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या 22 बोली मैं धन्य हुई हूँ जो यहाँ भूल कर आई, हे देवी तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई। भगवती समझी मैं सचमुच, कुछ भी ना समझ थी मुझको, सबको ही भुला रही थी, अभ्यास यही था मुझको। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। यहाँ इस पद में जब सारस्वत नगर के निवासियों का नेतृत्व करती हुई ईड़ा मानव को लेकर श्रद्धा और मनु के निकट पहुँचती है तो श्रद्धा की छवि को देखकर ईड़ा के हृदय में पश्चाताप की भावना उत्पन्न होती है और वह अपनी अतीत में की गई गलतियों की माफी मांगते हुए श्रद्धा से कहती है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ बोली कहने लगी, मैं ईड़ा के लिए धन्य हुई हूँ, कृतज्ञ हुई हूँ, आभारी हुई हूँ, जो जो कि यहाँ कैलाश के क्षेत्र में या तुम्हारी शरण में भूलकर भूलकर आई आई हूँ। कि ईड़ा श्रद्धा से कहने लगी कि आज तुम्हारे दर्शन करके मैं धन्य हो गई हूँ, जो गलती से भूलकर यहाँ तुम्हारी शरण में चली आई हूँ। अर्थात ईड़ा के कहने का भाव यह है कि जो चाहे मैं तुम्हारे पास गलती से आई हूँ, लेकिन यहाँ आकर तुम्हारे दर्शन करके मैं धन्य हो गई हूँ, आभारी हूँ। हे देवी, तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई कि तुम देवी तुल्य हो और तुम्हारा स्नेह भरा, ममता भरा व्यवहार, तुम्हारा प्यार बस केवल मुझे ईड़ा ने अपने लिए खींचती लाई, खींचकर ले आई है कि आज तुम्हारे प्रेम के कारण, तुम्हारे स्नेह के कारण ही मैं यहाँ आ गई हूँ, वरना मेरा यहाँ आने का कोई इरादा नहीं था, कोई विचार नहीं था। भगवती समझी मैं सचमुच, कुछ भी ना समझ थी मुझको। भगवती देवी, समझी, समझ गई हूँ मैं अब सचमुच सही में। कुछ भी न समझ थी मुझको कि मुझे किसी प्रकार की कोई समझ नहीं थी। अर्थात मुझे कोई ज्ञान नहीं था, केवल अहंकार था और उस अहंकार के कारण सबको ही भुला रही थी कि मैं सबको रास्ते से भटका रही थी, उन्हें गलत राह पर ले जा रही थी। अभ्यास यही था मुझको, अभ्यास अर्थात आदत, और यह मेरा स्वभाव बन गया था, यह मेरी आदत बन गई थी। लेकिन आज तुम्हारी शरण में आकर मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा है, पश्चाताप हो रहा है। आइए बच्चों, हम इस पद की व्याख्या एक बार फिर करते हैं। बोली मैं धन्य हुई हूँ जो यहाँ भूल कर आई, कि ईड़ा श्रद्धा से कहने लगी कि हे देवी, आज मैं जो भूलकर तुम्हारे पास आ गई हूँ, गलती से तुम्हारे पास आ गई हूँ, यह गलती भी मुझे अपने लिए एक पुरस्कार की भांति, एक आनंद के कार्य की भांति लग रही है और मैं अपने आप को धन्य मानती हूँ। हे देवी, तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई कि हे देवी, यह केवल तुम्हारा प्यार है, तुम्हारा स्नेह है जो मुझे तुम्हारे पास ले आया है। अन्यथा मेरा यहाँ आने का कोई इरादा, कोई विचार नहीं था। भगवती समझी मैं सचमुच कि हे देवी, अब मैं सचमुच में समझ चुकी हूँ कि कुछ भी न समझ थी मुझको कि मुझे किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं था। अर्थात मुझमें केवल अहंकार का भाव था, अहम भाव था और उसी अहम भाव के कारण सबको ही भुला रही थी कि मैं इस संसार में सबको गलत रास्ते पर ले जा रही थी, जीवन पथ से भटका रही थी। अभ्यास यही था मुझको, यही मेरी आदत बन चुकी थी, मेरा स्वभाव बन गया था। और आज जब से मैं तुम्हारी शरण में आई हूँ, तुम्हारी इस मोहक छवि के दर्शन किए हैं, तो मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा है, मुझे उस पर पश्चाताप हो रहा है। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि श्रद्धा के सौम्य दर्शन ने ईड़ा के हृदय का परिवर्तन कर दिया। विशेष, ईड़ा की पश्चाताप भरी मनस्थिति का, मनोभाव का चित्रण किया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है।
लक्षणा शब्द शक्ति है, शांत रस प्रसाद गुण है। कवि ने स्वनिर्मित छंद का प्रयोग किया है। ये शैली और संगीतात्मकता बनी हुई है। यहाँ इस पद में संवादात्मक स्वरूप अपनाया गया है। यहाँ अनुप्रास, संबोधन, स्वभावोक्ति आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या तेईस। हम एक कुटुंब बनाकर यात्रा करने हैं आए, सुनकर यह दिव्य तपोवन जिसमें अब अग छुट जाएँ, मनु ने कुछ कुछ मुस्काकर कैलाश और दिखलाया, बोले देखा कि यहाँ पर कोई भी नहीं पराया। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। इस पद में जब ईड़ा पश्चाताप से भरकर श्रद्धा से माफ़ी मांगती है और अपने मन के विकार को, मन के दुर्भाव को श्रद्धा के समक्ष रख देती है तो वह बड़े शांत भाव से, अर्थात ईड़ा बड़े शांत भाव से श्रद्धा से कहती है कि हम एक कुटुंब बनाकर, हम सारस्वत नगर के निवासी, एक एकता के सूत्र में बनकर या एक बनकर कुटुंब परिवार बनाकर तैयार करके यात्रा, कैलाश यात्रा करने हैं आए कि हम सब सारस्वत नगर के निवासी। यहाँ ईड़ा श्रद्धा को बताने लगी कि हम सभी सारस्वत नगर के निवासी एक परिवार का रूप धारण कर परिवार के सदस्यों की भांति मेल मिलाप से बड़े प्यार से एक साथ मिलकर यहाँ इस तपोवन की यात्रा करने के लिए आए हैं। सुनकर यह दिव्य तपोवन जिसमें सब अग छुट जाएँ, सुनकर सुना यह इस प्रकार का दिव्य अलौकिक तपोवन तप का स्थान जिसमें जिसके दर्शन मात्र से अब अब तक के अघ पाप छूट जाएँ, समाप्त हो जाएँ। कि जब हमने इस अलौकिक तपोवन के विषय में यह सुना कि इसके दर्शन करने से, इसकी यात्रा करने से सभी प्रकार के पापों से छुटकारा मिल जाता है, सब पापों का पश्चाताप समाप्त हो जाता है और आनंद की प्राप्ति होती है, तो हमें यहाँ दर्शन करने के भाव जागृत हुए।
मनु ने कुछ मुस्काकर कैलाश और दिखलाया। फिर कविवर बताते हैं कि मनु मनु कि जब ईड़ा के मुख से इस प्रकार की भावना भरी वाणी सुनी तो मनुदेव ने, मनु महाराज ने कुछ थोड़ा सा मुस्काकर हँसते हुए कैलाश कैलाश पर्वत की ओर और तरफ़ दिखलाया, दिखलाने लगे कि यहाँ कवि बताते हैं, जब मनु ईड़ा के मुख से इस प्रकार सद्भावना से भरे हुए शब्दों को सुनते हैं तो वह थोड़ा मुस्कुराने लगते हैं, हंसने लगते हैं और फिर सबका ध्यान वो कैलाश पर्वत की ओर ले जाते हैं, कैलाश पर्वत को दिखाने लगते हैं। बोले, देखा है यहाँ पर कोई भी नहीं पराया। और फिर मनु ईड़ा से कहने लगे कि देखो, ये वो स्थान है जहाँ आकर कोई अपना पराया नहीं रहता। अर्थात यहाँ सब अपने पराये का भेदभाव समाप्त हो जाता है और यहाँ जो भी है वो केवल शिवमय है, आनंदमय है। प्रभु की भक्ति में उसी का स्वरूप धारण कर लेता है। आइए बच्चों, हम इस पद की व्याख्या एक बार फिर करते हैं। ईड़ा मनु को उस यात्रा का उद्देश्य समझाते हुए बड़े शांत भाव से कहने लगी, हम एक कुटुंब बनाकर यात्रा करने हैं आए कि हम सभी सारस्वत नगर के निवासी एक परिवार के स्वरूप को धारण कर एक परिवार की तरह पूर्ण मेल मिलाप के साथ, सहयोग के साथ यहाँ की यात्रा करने के उद्देश्य से आए हैं। क्यों आए हैं, इसका कारण बता रही है। सुनकर यह दिव्य तपोवन जिसमें सब अग छुट जाएँ कि जब हमने इस तपोवन के विषय में सुना कि ये अलौकिक तपोवन है, इसके दर्शन से, इसकी यात्रा से मानव जीवन के सभी प्रकार के पाप, सभी प्रकार के कष्ट नष्ट हो जाते हैं और पूर्ण आनंद की प्राप्ति होती है, तो हम सब उसी आनंद की तलाश में, उसी खुशी की खोज में यहाँ पहुँचे हैं। मनु ने कुछ कुछ मुस्काकर कैलाश और दिखलाया कि जब ईड़ा के मुख से इस प्रकार सद्भावना से भरी हुई वाणी को सुना तो मनु महाराज ने सबका ध्यान कैलाश पर्वत की ओर आकर्षित करते हुए, कैलाश पर्वत को दिखाते हुए कहा कि यह वो पवित्र स्थल है, यह वो पावन स्थान है। बोले देखा कि यहाँ पर कोई नहीं पराया, कि ये वो पवित्र स्थान है जहाँ आकर मनुष्य के हृदय से अपने और पराये का भेदभाव समाप्त हो जाता है। अर्थात यहाँ जो भी आता है वह शिवमय हो जाता है, वह आनंदमय हो जाता है और वो प्रभुमय होकर इस सृष्टि के प्रत्येक तत्व को अपने अंदर, अपनेपन के भाव के साथ देखने लगता है। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि कैलाश और मानसरोवर ये वो स्थान है जहाँ मनुष्य विकार मुक्त हो जाता है, विकार रहित हो जाता है। विशेष, यहाँ कवि ने कैलाश की महिमा का वर्णन किया है और समरसता के आनंद के महत्व को दर्शाया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है, अभिधा शब्द शक्ति है, शांत रस प्रसाद गुण है, संवादात्मक स्वरूप लिए हुए पद है। कवि ने स्वनिर्मित छंद का प्रयोग किया है, ये शैली और संगीतात्मकता है। इस पद में अनुप्रास, पुनरुक्ति प्रकाश आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग किया है। पद संख्या 24 हम अन्य न और कुटुंबी, हम केवल एक हम ही हैं, तुम सब मेरे अवयव हो जिसमें कुछ नहीं कमी है। शापित न यहाँ है कोई, तापित पापी न यहाँ है, जीवन वसुधा समतल है, समरस है जो कि जहाँ है। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ मनु अद्वैतवाद अभेद तत्व का बड़ा सुंदर वर्णन कर रहे हैं। कवि बताते हैं कि ये जो शिवलोक है, यह जो आनंद का स्थान है, यहाँ सब प्रभुमय है कि हम भिन्न भिन्न होकर भी भिन्न नहीं हैं। हम सब उसी परमात्मा का अंश हैं और परमात्मा का अंश होने के कारण हमें उसी का स्वरूप जागृत अवस्था में है। इसी तत्व को स्पष्ट करते हुए मनु ईड़ा से कहते हैं कि हम अन्य न और कुटुंबी, हम केवल एक हम ही हैं। हम हम सब यानी पृथ्वी के जीव एक जीवात्मा के स्वरूप को लिए हुए, अन्य दूसरा न नहीं, और तथा कुटुंबी परिवार के सदस्य हम सांसारिक जीव केवल और केवल एक एक ही हैं, हम ही हम सब। कि इस पद में मनु ईड़ा को समझाते हुए कहते हैं कि यहाँ हम सब एक दूसरे में इस प्रकार समाये हुए हैं, हमारे बीच कोई भिन्नता नहीं है। न और कुटुंबी कि हम सबका अलग-अलग परिवार नहीं है, हम एक ही परिवार से संबंधित हैं।
और हम केवल एक हैं। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि परमपिता परमात्मा का अंश होने के कारण इस पृथ्वी के प्रत्येक जीव में जीवात्मा के रूप में उसी का अंश मौजूद है। चाहे हम अलग-अलग परिवार से जुड़े हुए हैं, लेकिन मूल तत्व वह जीवात्मा परमात्मा से मिली हुई है। तुम सब मेरे अवयव हो जिसमें कुछ नहीं कमी है। कि मनु यहाँ ईड़ा को समझाते हुए कहते हैं कि तुम सब मेरे अवयव हो, कि तुम सब मेरे शरीर का हिस्सा हो, मेरे जीवन के पूरक हो, मेरे जीवन का आवश्यक अंग हो, जिसमें कुछ भी नहीं कमी है, कि जिसमें कोई भिन्नता, कोई विभेद, कोई अपूर्णता, कोई अधूरापन नहीं है। शापित ने यहाँ है कोई, तापित पापी ने यहाँ है। शापित श्रापग्रस्त, तापित दुखी, पापी पाप से भरा हुआ, कि यहाँ एक भी व्यक्ति, एक भी जीव ऐसा नहीं है जो श्रापग्रस्त है। अर्थात किसी को किसी प्रकार के कोई कष्ट का भाव यहाँ नहीं होता है। कोई तापित पापी न यहाँ है कि यहाँ आने के बाद किसी के पास कोई दुख शेष नहीं बचता, कोई पाप शेष नहीं बचता। अर्थात इस स्थान पर आकर प्रत्येक जीव निर्मल हो जाता है, पवित्र हो जाता है, पावन हो जाता है। और यहाँ आने के बाद मनुष्य के जो त्रिताप हैं, वो तीनों ताप जो देहिक, दैविक और भौतिक हैं, वो सभी प्रकार के ताप पूर्ण रूप से नष्ट हो जाते हैं। जीवन वसुधा समतल समरस है जो कि जहाँ है, कि यहाँ जीवन रूपी धरातल समतल समान है। अर्थात यहाँ न किसी को दुख है न सुख है, न कोई व्यक्ति दुख में तड़पता है और न कोई सुख में उन्मादी होता है। यहाँ जितने भी जीव हैं वो सबके सब प्रभु की भक्ति में लीन हैं और उसी में समाये हुए हैं। समरस सब में समानता का भाव है, सब में आनंद का भाव है कि यहाँ आने के बाद मनुष्य के जितने भी भेदभाव करने वाले तत्व हैं, जैसे धन, भाषा, जाति, धर्म आदि, वो सब इसके दर्शन मात्र से विलीन हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। यहाँ जो चीज बचती है वो केवल और केवल आनंद है, खुशी है, प्रसन्नता है। तो आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ मनु ईड़ा को समझाते हुए कहते हैं कि हम अन्य न, कि हम में से कोई भी एक दूसरे से अलग नहीं है और कुटुंबी, और ना ही कोई दूसरे परिवार का है। अर्थात हम सब मानव परिवार से संबंधित हैं और उस परमपिता परमात्मा का अंश होने के कारण एक ही जीवात्मा इस सृष्टि के प्रत्येक जीव में है। हम केवल एक हम ही हैं कि हम सब केवल एक ही परिवार के सदस्य हैं। हम सब एक ही प्रकार के भावों से भरे हुए हैं। तुम सब मेरे अवयव हो कि मनु समझाने लगे कि तुम सारे के सारे मेरे शरीर का अभिन्न अंग हो। अर्थात मनु समझाते हैं कि तुम ही मेरी पूर्णता हो, जिसमें कुछ नहीं कमी है, कि तुम सब में किसी प्रकार की कोई अपूर्णता, कोई अधूरापन, कोई दोष या कोई विकार नहीं है। शापित ने यहाँ है कोई, कि ये वो पवित्र स्थल है, ये वो पावन वसुधा है जहाँ कोई भी श्रापग्रस्त नहीं है। अर्थात किसी के भाग्य में किसी प्रकार का कोई दोष नहीं है। तापित पापी ने यहाँ है कि कोई जीव ऐसा नहीं है जिसको किसी भी प्रकार का ताप हो। अर्थात इस स्थान पर आकर मनुष्य के तीनों ताप, दैहिक, दैविक और भौतिक, पूर्ण रूप से समाप्त हो जाते हैं और मनुष्य के द्वारा किसी प्रकार का कोई पाप भाव उसमें मौजूद नहीं रहता। अर्थात इस स्थान पर आकर मनुष्य निर्दोष हो जाता है। जीवन वसुधा समतल है कि ये वो पवित्र स्थल है जहाँ जीवन रूपी पृथ्वी पूर्ण रूप से समतल है। अर्थात यहाँ आने पर मनुष्य को सुख दुख, हर्ष विषाद, लाभ हानि, यश अपयश सभी तत्व विलीन हो जाते हैं। अगर कोई तत्व बचता है वो है भक्ति भाव, समरसता का भाव, आनंद का भाव, एकता का भाव। समरस है जो कि जहाँ है, कि यहाँ चाहे कोई भी हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी आर्थिक स्थिति से जुड़ा हुआ हो, यहाँ आने के बाद जो तत्व बचता है वो तत्व प्रभुमय बनने पर सच्चे सुख का तत्व बचता है, आनंद का तत्व बचता है, समरसता का तत्व बचता है, समानता का तत्व बचता है। अर्थात अंत में मनुष्य पूर्ण आनंद को प्राप्त कर लेता है। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि कैलाश के समक्ष पहुँचने के बाद मनुष्य के सभी विकार तिरोहित हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं। विशेष, यहाँ कवि ने अभेदवाद, समरसता और अद्वैतवाद का बड़ा सुंदर प्रतिपादन किया है, वर्णन किया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है। लक्षणा शब्द शक्ति है, शांत रस है, प्रसाद गुण है। कवि ने स्वनिर्मित छंद का प्रयोग किया है, ये शैली और संगीतात्मकता बनी हुई है। इस पद में अनुप्रास, रूपक, उल्लेख आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग किया है। आज की कक्षा में इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको आनंदमय बना रहा होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो। इसी शुभकामना के साथ धन्यवाद, आभार।